नमस्कार दोस्तों। सो फ्रेंड्स, जैसा कि आप सभी को मालूम है, मध्य प्रदेश एनएचएम द्वारा 3 अगस्त 2022 को स्टाफ नर्स की पोस्ट के लिए EXAM आपका आयोजित कराया जाएगा। आज का अपडेट काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा। इसमें मैंने स्टाफ नर्स Nursing के साथ ही साथ REASONING और करंट अफेयर्स जीके के सवाल आप लोगों के यहाँ पे पूछे जाएंगे। तो ये सभी तरीके के सवाल आपको इस वीडियो में मिलने वाले हैं। और दोस्तों ये पार्ट नंबर 16 है। इसके पहले 15 अलग-अलग पार्ट ऑलरेडी आ चुके हैं। यदि आप सभी लोग MP NHM STAFF NURSE के EXAM में शामिल हो रहे हैं तो सभी पार्ट्स आप लोग एक बार देखकर जरूर जाना। और इसके लिए क्या करना होगा, इसी वीडियो के नीचे जाएं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सभी पार्ट्स की लिंक आपको मिल जाएगी। एक एक करके सभी पार्ट्स आप लोग वॉच कर लें, काफ़ी हेल्प आपको आपके EXAM के लिए मिल जाएगी। सबसे पहले वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। कोई भी जानकारी अब आपसे ना छूटे तो वीडियो के नीचे जाएं, सब्सक्राइब के रेड बटन को यहाँ पे क्लिक करें। MP NHM STAFF NURSE हर इन्फॉर्मेशन इसी तरीके से आगे भी पाते रहें। तो बिल्कुल शुरुआत कर देते हैं अपने अपडेट को, बढ़ जाते हैं अपने पहले सवाल की ओर। तो दोस्तों पहला जो सवाल है Nursing के पार्ट से यहाँ पर रहेगा, तो डायरेक्टली मैं आपको पहले सवाल की ओर ले चलता हूँ। तो दोस्तों देखिए पहला जो सवाल यहाँ पे जो मैंने इंक्लूड किया पूछ लिया गया, normal level of sodium in plasma. तो आप लोगों को नॉर्मल लेवल बताना है सोडियम का प्लाज्मा में कितना रहता है। दोस्तों देखिए इसकी रेंज है 135 से 145 एम ई क्यू अपॉन एल, तो ये आप लोगों को याद रखना है। इसके बाद दोस्तों अगला सवाल है normal plasma fasting glucose level. तो आप लोगों को बताना है normal plasma fasting glucose level यहाँ पे कितना रेंज इसकी रहती है। तो 70 से 100 एम जी पर डी एल ये इसकी रेंज रहती है, तो आप लोग इसको याद रखें। इसके बाद दोस्तों देखिए अगला सवाल है the key enzyme of glycolysis is. तो आपको बताना है की एंजाइम कौन सा है ग्लाइकोलाइसिस का। तो दोस्तों देखिए फॉस्फोफ्रक्टोकाइनेस। तो दोस्तों इस वर्ड को आप लोगों को याद रखना है फॉस्फोफ्रक्टोकाइनेस, इसका यहाँ पे राइट आंसर ये रहने वाला है। इसके बाद अगला सवाल है most of the digestive enzymes belongs to the class of. तो ज़्यादातर जितने भी डाइजेस्टिव एंजाइम्स हैं तो ये किस श्रेणी में आते हैं। तो दोस्तों देखिए हाइड्रोलिसिस की ये श्रेणी में आते हैं, आप लोग उसको याद रखेंगे। इसके बाद how many types of antibodies are there in the human body. तो मानव शरीर में कितनी टाइप्स की एंटीबॉडीज़ पाई जाती हैं। तो दोस्तों देखिए कुल मिला के यहाँ पे इसकी पांच यहाँ पे जो है रेंज है, या फिर हम लोग कहें पांच तरह की एंटीबॉडीज़ हमारे मानव शरीर में पाई जाती है। इसके बाद दोस्तों अगला सवाल है the smallest molecular weight immunoglobulin. तो आप लोगों को बताना है सबसे स्मॉलेस्ट जो मॉलिकुलर वेट है इम्यूनोग्लोबिन का। तो दोस्तों देखिए आई जी जी, तो ये आप लोगों को याद रखना है। इसके बाद दोस्तों देखिए अगला सवाल है E L I S A means, तो ये आप लोगों को फुल फॉर्म बताना है ई एल I S A. तो एक तरीके का टेस्ट भी होता है और आप लोग देखिए इसका जो फुल फॉर्म है enzyme linked immuno sorbent assay, तो ये आप लोगों को याद रखना है, ये इसका फुल फॉर्म यहाँ पे रहने वाला है। इसके बाद अगला सवाल है the fluid found around the lungs is known as. तो दोस्तों जो फ्लूइड जो पाया जाता है लंग्स के अराउंड उस फ्लूइड को क्या बोलते हैं? तो देखिए प्लूरल फ्लूइड इसको यहाँ पे बोला जाता है, आप लोग इस टर्म को याद रखेंगे। इसके बाद अगला सवाल है normal life span of erythrocyte. तो नॉर्मल कितनी लाइफ स्पैन रहती है एरिथ्रोसाइट्स की? तो 120 दिन इसका यहाँ पे आंसर है, आप लोग उसको याद रखें, 120 दिन लाइफ स्पैन है एरिथ्रोसाइट्स के लिए। इसके बाद दोस्तों देखिए अगला सवाल है platelets are also known as. तो प्लेटलेट्स जो होते हैं तो उसको और किस नाम से बुलाया जाता है? तो देखिए थ्रोम्बोसाइट्स इसको दोस्तों ये बोलते हैं, तो आप सभी लोग उसको भी याद रखें। इसके बाद देखिए ट्रू अबाउट एन इम्यूनोग्लोबिन, तो इम्यूनोग्लोबिन के परिप्रेक्ष्य में सत्य यहाँ पे क्या है, ट्रू यहाँ पे क्या रहेगा? तो देखिए IgG has maximum concentration in serum, तो ये आप लोगों को याद रखना है ये इसके बारे में कि जो आईजीजी होता है इसमें मैक्सिमम कंसंट्रेशन रहता है सीरम में, तो ये आप लोग जो है इसको याद रखेंगे। इसके बाद देखिए hybridoma technique is used for the synthesis of. तो दोस्तों देखिए हाइब्रिडोमा जो टेक्निक है ये किसके सिंथेसिस में ये काम आती है? तो दोस्तों देखिए फ्लॉक्यूलेशन में ये काम आती है, आप लोग इस टर्म को याद रखें। इसके बाद अगला सवाल है hybridoma techniques is used for the synthesis of. तो दोस्तों यहाँ पे देखिए एक मिसप्रिंट हो गया है। मिसप्रिंट यहाँ पे क्या हुआ, इसका पहला वाला सवाल, तो ये वीडीआरएल टेक्नोलॉजी से संबंधित पहला वाला सवाल था, तो इसको हम लोग यहाँ पे जो है इसको हटा देते हैं। और इसके बाद जो अगला सवाल है देखिए hybridoma technique is used for the synthesis of. तो हाइब्रिडोमा जो टेक्निक है ये किसके सिंथेसिस में काम आती है? तो दोस्तों देखिए मोनोक्लोनल एंटीबॉडीज़ में ये काम आती है, एंटीबायोटिक्स में ये काम आती है, तो आप लोग उसको जो है याद रखें। इसके बाद tuberculin test is a example of, तो ट्यूबरक्यूलिन जो टेस्ट है ये किसका उदाहरण है? तो टाइप फोर हाइपर सेंसिटिविटी का ये एग्जाम्पल यहाँ पे रहेगा। इसके बाद दोस्तों जो अगला सवाल है देख सकते हैं, which of the following C D marker is present on hyper T helper cell. तो टी हाइपर सेल में आप लोगों को सी डी मेकर जो प्रेजेंट रहता है आप लोग बताएँ कौन सा रहता है। तो दोस्तों देखिए सी डी फोर इसको बोलते हैं और इसका आंसर सी डी फोर यहाँ पे रहेगा। The smallest unit of antigenicity is known as, तो आपको सबसे छोटी यूनिट बतानी है एंटीजेनेसिटी की। तो दोस्तों देखिए इसको एपिटोप भी बोला जाता है, तो इस टर्म को आप लोग जो है याद रखें। इसके बाद दोस्तों देखिए अगला सवाल है trench fever is caused by. तो दोस्तों ट्रेंच जो फीवर रहता है ये किसके द्वारा होता है? तो दोस्तों देखिए इसका जो आंसर है बार्टोनेला क्विंटाना। तो ये आप लोग जो है इस टर्म को याद रखें और इसके थ्रू इसके कारण ट्रेंच फीवर होता है। इसके बाद दोस्तों देखिए अगला सवाल है, number of chromosomes in bacterium is, तो कितने यहाँ पे क्रोमोजोम्स रहते हैं बैक्टीरियम में? तो दोस्तों एक ही रहता है, तो ये आप लोग याद रखें। इसके बाद दोस्तों देखिए bacteria were first discovered and described by, तो सवाल आप लोगों से पूछ लिया गया कि जो बैक्टीरिया है सबसे पहला जो ऑब्जर्व किया गया, देखा गया और डिस्क्राइब किया गया, इसका वर्णन किसके द्वारा किया गया सबसे पहले बैक्टीरिया का? तो दोस्तों देखिए एंटनी वैन लेवेनॉक, तो ये साइंटिस्ट का नाम आप लोगों को इसमें याद रखना है। इसके बाद अगला सवाल है increased level of haemoglobin is seen in, तो बढ़ा हुआ जो हीमोग्लोबिन है ये देखा जाता है किसमें? पॉलीसाइथेमिया में। तो पॉलीसाइथेमिया इसका यहाँ पे राइट आंसर यहाँ पे रहेगा, आप लोग इस टर्म को आप लोग याद रखिए। इसके बाद thick blood smear is prepared for the diagnosis of, तो थिक ब्लड स्मीयर जो है इसके फाइंड आउट करने के लिए ये बनाया जाता है, प्रिपेयर होता है। तो दोस्तों देखिए मलेरिया में ये इस्तेमाल होता है, मलेरिया को डायग्नोस करने के लिए ये इस्तेमाल यहाँ पे होता है। इसके बाद supravital stain is used for the detection of, तो सुप्रावाइटल स्टेन जो है किसके डिटेक्शन में काम आता है? तो दोस्तों देखिए रेटिकुलोसाइट्स में ये काम आता है, आप लोग इसको इस टर्म को आप लोग याद रखें। इसके बाद अगला सवाल है which of the following anticoagulant is used for the collecting sample, तो दोस्तों देखिए पूछ लिया गया कि कौन सा एंटी कोएगुलेंट जो है इस्तेमाल होता है कलेक्टिंग सैंपल मीन सैंपल को कलेक्ट करने के लिए किस चीज़ के लिए, फॉर प्रोथ्रोम्बिन टाइम। तो प्रोथ्रोम्बिन टाइम में तो दोस्तों देखिए उस एंटी कोएगुलेंट का क्या नाम है, सोडियम सिट्रेट। तो ये नाम आप लोगों को याद रखना है। इसके बाद अगला सवाल है which of the following is not a vitamin K dependent coagulant factor, तो आपको बताना है कि कौन सा vitamin K dependent coagulant factor नहीं है। तो दोस्तों फैक्टर एट इसका यहाँ पे राइट आंसर ये रहने वाला है। इसके बाद अगला सवाल है haemoglobin electrophoresis is done for the diagnosis of, तो हीमोग्लोबिन इलेक्ट्रोफोरोसिस जो है और ये किसको डायग्नोस करने में इस्तेमाल होता है, तो थैलेसीमिया इसका यहाँ पर राइट आंसर ये रहने वाला है, आप लोग इस टर्म को याद रखें। इसके बाद hyper segmented neutrophil is seen is, तो सीधा सीधा सवाल है हाइपो हाइपर सेगमेंटेड न्यूट्रोफिल जो है किसमें देखे जाते हैं, तो देखिए मेगालोब्लास्टिक एनीमिया में ये देखे जाते हैं और आप लोग इसको याद कर लें। इसके बाद ल्यूकेमिया इज करेक्टराइज्ड बाय, तो ल्यूकेमिया क्या एक करेक्टराइजेशन आपको बताना है, increased proliferation of white blood cells, तो इंक्रीज है मीन्स वाइट ब्लड सेल्स का बढ़ जाना, तो एक तरीके का ये इसका करेक्टरिस्टिक्स यहाँ पे रहेगा, करेक्टराइज्ड यहाँ पे ये रहेगा। इसके बाद haemophilia, haemophilia B occurs due to, तो दोस्तों हेमोफीलिया जो बी है इसके द्वारा होता है, तो देखिए डिफिशियंसी ऑफ फैक्टर नाइन, तो फैक्टर नाइन की कमी से ये होता है हीमोफीलिया बी, तो आप लोग इसको याद रख लें। इसके बाद iron deficiency anaemia is characterised by, तो आयरन की कमी से जो एनीमिया होता है तो उसका यहाँ पे आप लोगों को इसकी विशेषता बतानी है। तो दोस्तों देखिए इसका जो राइट आंसर है microcytic high hypochromic red cells, तो ये आप लोगों को याद रखना है, इसकी विशेषता है। इसके बाद absence of semen is known as, तो दोस्तों एब्सेंस मीन्स सेमेन की अनुपस्थिति, इसको क्या बोलते हैं? तो एस्पर्मिया इसको दोस्तों बोला जाता है। इस टर्म को आप लोग याद रखें। अगला सवाल है in meningitis C C S F protein level is, तो मेनिनजाइटिस में C S F protein level दोस्तों ये इंक्रीज होता है, तो ये आप लोगों को याद रखना है। इसके बाद red coloured urine is seen is, तो दोस्तों रेड कलर जब रहता है यूरिन का तो ये किस में देखा जाता है? तो हेमेट्यूरिया में ये देखा जाता है, हेमेट्यूरिया, ये टर्म आप लोगों को याद रखना है। इसके बाद दोस्तों अगला सवाल है which of the following test is used for the detection of urobilinogen in urine, तो आप लोगों को बताना है कि कौन सा टेस्ट इस्तेमाल किया जाता है डिटेक्ट करने के लिए यूरोबिलिनोजेन जो कि यूरिन में रहता है। तो दोस्तों देखिए एलरिच एल्डिहाइड टेस्ट इसको दोस्तों बोला जाता है, तो इस टेस्ट का नाम आप लोग यहाँ पे याद रखें, ये इंपॉर्टेंट सवाल। इसके बाद दोस्तों अगला सवाल है which of the following test is used for the detection of bile pigment in urine, तो यूरिन में बाइल पिगमेंट को डिटेक्ट करने के लिए कौन सा इस्तेमाल यहाँ पे टेस्ट यहाँ पे इस्तेमाल होता है? तो देखिए मेलिन टेस्ट ये दोस्तों इस्तेमाल होता है और ये नाम आप लोगों को यहाँ पे याद रखना है। इसके बाद दोस्तों which of the following test is used used for the detection of sugar in urine, तो यूरिन में शुगर को डिटेक्ट करने के लिए कौन सा यहाँ पे टेस्ट यहाँ पे इस्तेमाल होता है? तो बेनेडिक्ट टेस्ट इसको दोस्तों ये बोलते हैं और ये आप लोग उसको भी याद रखें। इसके बाद platelets concentrate should be stored at, तो आपको बताना है प्लेटलेट का जो कंसंट्रेशन रहता है तो ये कौन से कितने टेम्परेचर में इसको स्टोर किया जाता है, तो 20 से 22 डिग्री सेंटीग्रेड इसका राइट आंसर ये रहने वाला है। इसके बाद दोस्तों अगला सवाल है R H blood group was discovered by, तो ब्लड ग्रुप जो है किसके द्वारा खोज की गई? कार्ल लैंडस्टेनर एंड वीनर, तो ये साइंटिस्ट का नाम आप लोग याद रखें। इसके बाद A B O blood group was discovered by, तो ए बी ओ जो ब्लड ग्रुप है ये किसके द्वारा खोजा गया? तो दोस्तों ये भी देखिए कार्ल लैंडस्टेनर द्वारा ये खोजा गया। इसके बाद दोस्तों देखिए which of the following is the main hormones secreted by thyroid gland, तो थायराइड ग्लैंड द्वारा जो मेन हार्मोन्स जो सीक्रेट होते हैं तो इनका नाम आपको बताना है। दोस्तों देखिए टी थ्री और टी फोर, तो ये दोनों नाम आप लोगों को याद रखना है और ये दोनों हार्मोन्स जो है थायराइड ग्लैंड द्वारा सीक्रेट यहाँ पे सीक्रेट होते हैं। तो दोस्तों ये तो थे कुछ सवाल जो मैंने आपके साथ यहाँ पे डिस्कस किए और ये Nursing वाले सवाल थे। Nursing के अस्सी सवाल आप लोगों के पूछे आएँगे और बाकी के बीस सवाल जी के करंट अफेयर्स और REASONING के आपके रहने वाले हैं। तो कुछ सवाल मैंने इसमें यहाँ पे करंट अफेयर्स और जीके के भी मैंने यहाँ पे कवर कर लिए, आइए इनको यहाँ पे डिस्कस कर लेते हैं।
तो दोस्तों देखिए, पहला सवाल आप लोगों से यहाँ पे पूछा रहा टोटल पॉपुलेशन ऑफ एमपी, तो मीन्स मध्य प्रदेश की total population as per census 2011। तो सेंसस 2011 के मुताबिक मध्य प्रदेश की कितनी जनसंख्या है? तो देखिए seven crore twenty six lakh twenty six thousand eight hundred nine, तो करीब करीब हम कह सकते हैं साढ़े सात हज़ार करोड़ जनसंख्या है। तो वैसे आप सभी लोग जो है इसको स्टैंडर्ड ही याद रखें क्योंकि ये स्टैंडर्ड वैल्यू है seven crore twenty six lakh twenty six thousand eight hundred nine. तो ये जो है मध्य प्रदेश की जनसंख्या है 2011 सेंसस के मुताबिक। अगला सवाल है Baiga and Sahariya are the tribes of. तो दोस्तों जो जनजाति हैं बैगा और सहारिया, ये कौन सी जगह की जनजाति हैं? तो दोस्तों ये मध्य प्रदेश की ही जनजाति हैं और ये आप लोग जो है इसको याद रखें। इसके बाद अगला सवाल है प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया। तो अभी हाल ही में नई प्रेसिडेंट इंडिया की बनी है, तो उनका नाम क्या है? द्रौपदी मुर्मू। तो ये नाम आप लोग याद रखें, ये करंट अफेयर का सवाल है। और दोस्तों इससे पहले जो प्रेसिडेंट थे आप सभी लोग को मालूम है रामनाथ कोविंद थे, तो ये नाम भी आप लोगों को याद रखना है। इसके बाद गिद्धा डांस विच स्टेट. तो दोस्तों गिद्धा डांस जो होता है कौन से राज्य में होता है? तो दोस्तों ये पंजाब में होता है, आप लोगों को मालूम भी होगा, काफ़ी बार मूवीज़ में भी देखा गया और टीवीज़ में भी आप लोगों ने यहाँ पर देखा होगा। जो पंजाबी सॉन्ग्स रहते हैं तो उनमें भी गिद्धा डांस आप लोगों को देखने को मिल जाता है। तो इसी से आप लोग रिलेट कर सकते हैं पंजाब, यहाँ पे गिद्धा डांस। अब बढ़ जाते हैं एक और अगले सवाल की ओर, कैपिटल ऑफ नागालैंड। तो नागालैंड की आपको कैपिटल बतानी है, तो इसका नाम दोस्तों देखिए कोहिमा है, आप लोग इसको याद रखें। अगला जो है ये फुल फॉर्म पूछ लिया गया है एस ई बी आई। तो सेबी का फुल फॉर्म आपको बताना है securities and exchange board of India. तो ये इसका फुल फॉर्म है सेबी का। और इसके बाद दोस्तों अगला सवाल है गोल्डन टेम्पल सिचुएटेड इन। तो दोस्तों गोल्डन टेम्पल कहाँ पे स्थित है? तो दोस्तों गोल्डन जो टेम्पल है अमृतसर में, तो ये आप लोग इसको याद रखें। काफ़ी लोग को मालूम भी होगा, जिनको नहीं पता आप लोग इसको याद रख लीजिए। इसके बाद देखिए अगला सवाल है नेशनल स्पोर्ट ऑफ इंडिया। तो सभी को मालूम है कि भारत का राष्ट्रीय खेल कौन सा है, तो भारत का राष्ट्रीय खेल हॉकी है, तो ये आप लोग जो है इसको याद रखें। इसके बाद देखिए Dhyanchand trophy related to which sport. तो ध्यानचंद जो ट्रॉफी है ये कौन से खेल से संबंधित है? तो दोस्तों ये हॉकी खेल से संबंधित है। और आप सभी को मालूम है कि ध्यानचंद जो खिलाड़ी रहे थे काफ़ी ज़्यादा हॉकी के खेल में पारंगत थे और बेहतरीन प्रदर्शन इन्होंने हॉकी में, हॉकी के खेल में या फिर हॉकी के क्षेत्र में किया। तो इनका नाम जो है ध्यानचंद ट्रॉफी, इसी के नाम पे ये ट्रॉफी यहाँ पे रखी गई और ये खेल जो है हॉकी खेल से संबंधित यहाँ पे रहेगा। इसके बाद अगला सवाल है first home minister of India. तो भारत के सबसे पहले गृह मंत्री कौन थे? तो सरदार वल्लभ भाई पटेल। तो ये नाम आप लोगों को इसको याद रखना है। इसके बाद अगला सवाल है First Indian Nobel prize for physics, तो पहले भारतीय कौन थे जिनको नोबेल प्राइज़ दिया गया फिजिक्स के क्षेत्र में? और दोस्तों देखिए इसका जो राइट आंसर है सी वी रमन यहाँ पे रहेगा। तो सी वी रमन द्वारा पहला नोबेल प्राइज़ मिला फिजिक्स के क्षेत्र में और ये पहले यहाँ पे जो है भारतीय इंसान या फिर हम लोग कहें इंडियन पर्सनैलिटी थे। इसके बाद दोस्तों देखिए first Indian Nobel prize for economics, तो इकोनॉमिक्स अर्थशास्त्र के क्षेत्र में सबसे पहले इंडियन कौन रहे जिनको नोबेल प्राइज़ मिला? तो दोस्तों अमर्त्य सेन इसका राइट आंसर ये रहने वाला है। इसके बाद अगला सवाल है वर्ल्ड लार्जेस्ट डेल्टा, तो दोस्तों विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा जो है इसको क्या बोलते हैं? तो दोस्तों सुंदरबन डेल्टा इसको बोला जाता है। इसके बाद अगला सवाल है first women to receive Bharat Ratna, तो पहली महिला जिन्होंने भारत रत्न को पाया या फिर भारत रत्न इनको दिया गया, तो दोस्तों कौन था? इंदिरा गांधी। तो ये नाम आप लोग जो है याद रखें। इसके बाद अगला सवाल है डीआरडीओ हेडक्वार्टर, तो दोस्तों डीआरडीओ का जो हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली में। और इसके बाद दोस्तों इसरो हेडक्वार्टर, तो इसरो का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? तो इसरो का बेंगलोर में, इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन, तो इसका जो हेडक्वार्टर है बेंगलोर में रहेगा। इसके बाद अगला सवाल है जवाहर टनल लार्जेस्ट टनल, दोस्तों जवाहर टनल जो है जो कि लार्जेस्ट टनल है, सबसे बड़ी यहाँ पे टनल है और ये कहाँ पे उपस्थित है? जम्मू एंड कश्मीर। तो जम्मू कश्मीर ये आप लोग जो है इसको याद रखें। इसके बाद largest soybean producer of India, तो भारत का सबसे ज़्यादा सोयाबीन का उत्पादन करने वाला जो है राज्य कौन सा है? तो दोस्तों मध्य प्रदेश है। तो मध्य प्रदेश इसका राइट आंसर ये रहने वाला है। इसमें सबसे ज़्यादा सोयाबीन यहाँ पे उगाई जाती है और ये पूरे भारतवर्ष में सबसे पहले नंबर पे है जिसमें सोयाबीन का उत्पादन होता है। तो मध्य प्रदेश इसका राइट आंसर ये रहेगा। इसके बाद Tropic of Cancer passes through how many states of India, तो बहुत ही कॉमन सवाल है कि ट्रॉपिक ऑफ कैंसर जो है भारत के कितने राज्यों से होकर ये गुजरती है? तो दोस्तों आठ इसका यहाँ पे राइट आंसर आएगा, आठ राज्यों से होकर ये गुजरती है। इसके बाद अगला सवाल है भाखड़ा डैम, तो भाखड़ा डैम कहाँ पे है? तो दोस्तों भाखड़ा डैम सतलज रिवर पे है, तो ये आप लोगों को याद रखना है। रिवर इसमें आप लोगों से पूछी गई। इसके बाद line divide India and Pakistan, तो भारत और पाकिस्तान को एक लाइन डिवाइड करती है और उस लाइन का नाम क्या है? तो दोस्तों देखिए उसका लाइन का नाम रेड क्लिफ लाइन ये रहेगा, आप लोग इसको याद रखें। इसके बाद तानसेन समारोह सेलिब्रेटेड इन, तो दोस्तों तानसेन समारोह कहाँ पे ये मनाया जाता है? तो तानसेन समारोह ग्वालियर में है, तो ये आप लोग जो है इसको याद रखें। अब दोस्तों कुछ यहाँ पे क्वेश्चंस मैंने REASONING के भी यहाँ पे कवर किए हैं, तो REASONING के कौन-कौन से सवाल आप लोगों के पूछे जा सकते हैं, तो ये भी आप लोग जो है इसमें देख लें। और काफ़ी REASONING के सवाल ऑलरेडी मैं आपको प्रैक्टिस भी करा चुका हूँ, इससे पहले वाले वीडियो अगर आप लोगों ने देखे होंगे तो काफ़ी आप लोगों को हेल्प आपके EXAM के लिए मिल जाएगी।
तो दोस्तों देखिए, पहला जो सवाल है REASONING का, इसमें आप लोगों को सॉल्व करना होगा। इसमें बोल दिया गया इफ़ के मीन्स माइनस, के का मतलब यहाँ पे बोला जा रहा है कि के का मतलब यहाँ पे माइनस रहेगा। इसके बाद बोला है एल मीन्स डिवाइड, तो दोस्तों एल का मतलब यहाँ पे क्या बोला जा रहा है कि एल का मतलब यहाँ पे डिवाइड रहेगा। इसका मतलब बोला जा रहा है फिर एम मीन्स प्लस, तो एम का मतलब क्या बोला गया है यहाँ पे, एम का मतलब है यहाँ पे प्लस, तो एम को यहाँ पे प्लस से डिनोट करेंगे। और डी मीन्स मल्टीप्लाई, तो जो डी है हमारा, डी को मल्टीप्लाई मल्टीप्लिकेशन से डिनोट किया जाएगा। अब दोस्तों हमें बताना है find the value of this, तो ये पूरा आप लोगों को यहाँ पे देखिए एक एक्सप्रेशन दिया गया है, आप लोगों को बताना है इक्वल टू में यहाँ पे आंसर क्या आएगा। तो मैं आपको जल्दी से इसको यहाँ पे सॉल्व करके बता देता हूँ। सबसे पहले इसको पहले पूरा यहाँ पे लिख देता हूँ। तो देखिए शुरुआत में लिखा है वन वन सेवन, उसके बाद लिखा है एल, उसके बाद लिखा है थ्री, उसके बाद लिखा है के, उसके बाद लिखा है फाइव, उसके बाद लिखा है एम, उसके बाद लिखा है ट्वेल्व, उसके बाद लिखा है डी और लास्ट में लिखा है यहाँ पे एट। और हमें इक्वल टू करके बताना है आंसर क्या आएगा। तो हम लोग इसको जो है साइंस को चेंज कर देते हैं, जैसे कि देखिए इसको चेंज करना है, इसको चेंज करना है, इसको चेंज करना है और इसको चेंज करना है। तो देखिए कैसे करेंगे, वन वन सेवन हमने एज इट इज़ ऐसे कैसे यहाँ पे लिख दिया। अब हमें देखिए एल का साइन चेंज करना है, तो एल को किस तरीके से बोला गया डिनोट करने को, तो देखिए एल का मतलब है डिवाइड, तो एल की जगह हम लोग यहाँ पे इसको डिवाइड कर देंगे, ऐसे करके हम इसको यहाँ पे थ्री एज इट इज़ ऐसे का ऐसे लिख देंगे। इसके बाद आता है के, तो के का हमें यहाँ पे देखिए फाइंड आउट करना है। तो के को दोस्तों देखिए यहाँ पे माइनस से डिनोट किया गया, तो माइनस यहाँ पे कर देंगे और फाइव एज इट इज़ ऐसे का ऐसे लिख देंगे। ऐसे ऐसे दोस्तों हम लोग देखिए एम का भी फाइंड आउट कर लेते हैं। तो एम का देखिए प्लस है, तो एम को हमने प्लस से यहाँ पे डिनोट कर दिया और ट्वेल्व हमने यहाँ पे नोट कर दिया। इसके बाद दोस्तों देखिए डी, तो डी को मल्टीप्लाई से यहाँ पे डिनोट किया जा रहा है, तो हमने डी के जगह मल्टीप्लाई कर दिया और एट एज इट इज़ वैसे का वैसे यहाँ पे लिख दिया। अब दोस्तों देखिए जो रूल है, सबसे पहले होगा डिवाइड, फिर होगा मल्टीप्लाई, फिर होगा एडिशन, फिर होगा सब्ट्रैक्शन। तो सबसे पहले हमारा यहाँ पे हो जाता है डिवाइड। तो डिवाइड देखिए कैसे होगा, क्या इसमें डिवाइड आ रहा है? जी हाँ दोस्तों देखिए यहाँ पे डिवाइड आ रहा है। हम लोगों को one one seven divided by three करना होगा, तो one one seven divided by three करेंगे तो थ्री थ्री जा nine, ten eleven two, two carry और थ्री नाइन जा ट्वेंटी सेवन, तो करीब करीब इसका आंसर थर्टी नाइन आएगा। एज इट इज़ बाकी की वैल्यू जो है एज इट इज़ हम लोग ऐसे का ऐसे यहाँ पे लिख देंगे। फिर दोस्तों देखिए अगला जो फॉलो करना है हमें फिर होगा मल्टीप्लाई। तो देखिए मल्टीप्लाई किस चीज़ का होगा, ट्वेल्व इंटू एट, तो ट्वेल्व एट जा नाइन्टी सिक्स होता है, आप सभी को मालूम भी होगा। तो एज इट इज़ हम लोग यहाँ पे देखिए नाइन्टी सिक्स लिख देंगे, thirty nine plus thirty nine minus five और ट्वेल्व एट जा नाइन्टी सिक्स, तो प्लस करके हम लोग इसको नाइन्टी सिक्स कर देंगे। फिर देखिए यहाँ पे एडिशन होगा, तो एडिशन के लिए कौन कौन सी वैल्यू है, तो देखिए ये प्लस में है, ये प्लस में है, तो दोनों को हम लोग प्लस कर देंगे। तो नौ छः ये हो जाएगा पंद्रह की पाँच और carry one nine one ten और थ्री थर्टीन, तो ये हो गया हमारा वन थर्टी फाइव। और इसमें से दोस्तों देखिए एज इट इज़ हम लोग फाइव का फाइव यहाँ पे लिख देंगे। फर्दर दोस्तों देखिए इसके बाद जो है अगला जो लास्ट स्टेप है सब्ट्रैक्शन मीन्स माइनस होगा, तो माइनस हमको ये करना है। वन थर्टी फाइव में से पाँच जाएंगे तो कितने बचेंगे यहाँ पे एक सौ तीस। दोस्तों इसका यहाँ पे राइट आंसर यहाँ पे आएगा। क्या एक सौ तीस राइट आंसर ऑप्शन में है? तो बिल्कुल आप लोग देख सकते हैं ऑप्शन नंबर सी इसका सही विकल्प ये रहने वाला है और एक सौ तीस हमारा आंसर यहाँ पे आ गया। तो सबसे पहले हम लोग ने यहाँ पे साइन चेंज कर लिए और जो रूल था वो हमने यहाँ पे फॉलो किया। ईजिली तरीके से आंसर हमारा यहाँ पे निकल के आ गया और ऑप्शंस में भी ये मैच यहाँ पे हो गया। अब दोस्तों बढ़ जाते हैं एक और अगले सवाल की ओर। अगला सवाल काफ़ी ज़्यादा ईजी है और यहाँ पे दोस्तों देखिए लिखा है प्लस मीन्स डिवाइड, तो प्लस को दोस्तों किस चीज़ से यहाँ पे सब्सटीट्यूट करना है, डिवाइड से, और माइनस मीन्स मल्टीप्लाई, तो माइनस को जो है यहाँ पे मल्टीप्लाई से डिनोट करना है। मल्टीप्लाई मीन्स प्लस, तो मल्टीप्लाई को यहाँ पे प्लस से डिनोट करना है और यहाँ पे बोला है डिवाइड मीन्स माइनस, तो डिवाइड जो है इसको माइनस से डिनोट करना है। अब दोस्तों हमें किसकी वैल्यू निकालनी है, इसकी वैल्यू हमें यहाँ पे निकालनी होगी। तो लिख देता हूँ मैं यहाँ पे 45 प्लस नाइन माइनस के थ्री इंटू फिफ्टीन और यहाँ पे डिवाइडेड बाय टू। अब हमें कैसे निकालनी है, सेम टू सेम वही प्रोसेस हम लोग यहाँ पे फॉलो करेंगे। प्लस को दोस्तों देखिए प्लस को डिवाइड से यहाँ पे डिनोट किया गया, तो हम लोग ने यहाँ पे डिवाइड कर दिया और यहाँ पे नाइन कर दिया। इसके बाद माइनस है तो माइनस को दोस्तों देखिए हम लोग मल्टीप्लाई से डिनोट करेंगे, तो माइनस की जगह हमने मल्टीप्लाई कर दिया, थ्री एज इट इज़ वैसे का वैसे लिख दिया। मल्टीप्लाई को प्लस से करना है तो मल्टीप्लाई यहाँ पे आ गया और मल्टीप्लाई को यहाँ पे हम लोग यहाँ पे क्या कर देंगे, प्लस से इसको यहाँ पे साइन चेंज कर देंगे, फिफ्टीन एज इट इज़ वैसे का वैसे लिख देंगे। आता है बचता है यहाँ पे डिवाइड, तो डिवाइड को दोस्तों माइनस से हमें यहाँ पे बदलना होगा, तो माइनस से हमने इसको बदल दिया और यहाँ पे ये टू हो गया। अब दोस्तों फर्दर इसको सॉल्व कर लेते हैं। तो देखिए सबसे पहले होता है डिवाइड, तो हम लोग यहाँ पे डिवाइड कर लेते हैं। ये रूल में लिख देता हूँ डी एम ए एस, तो सबसे पहले होगा डिवाइड, तो डिवाइड हो गया nine forty five divided by nine, तो फाइव नाइन ज़ा फोर्टी फाइव और नाइन फाइव ज़ा फोर्टी फाइव एक ही बात है, तो यहाँ पे पाँच आ जाएगा और बाकी एज इट इज़ वैसे का वैसे यहाँ पे लिख देंगे प्लस के फिफ्टीन माइनस के टू। इसके बाद दोस्तों जो है मल्टीप्लाई होगा, तो फाइव इंटू थ्री का मल्टीप्लाई कर देंगे, तो फाइव इंटू थ्री हो जाएगा हमारा फिफ्टीन और आगे का जो रहेगा प्लस के फिफ्टीन और आगे का हो जाएगा हमारा माइनस के टू। तो दोस्तों देखिए फिर होगा हमारा एडिशन, तो एडिशन किसका होगा, फिफ्टीन और फिफ्टीन का, तो पंद्रह और पंद्रह मिलेंगे तो यहाँ पे तीस आएगा और फिर यहाँ पे दोस्तों क्या बचता है माइनस, तो हम लोगों ने यहाँ पे माइनस कर दिया, दो लिख दिया और फिर जो है फाइनली माइनस कर देंगे तो तीस में से दो जाएंगे तो कितने बचेंगे, तो दोस्तों अट्ठाईस हमारा यहाँ पे आंसर आ जाएगा। क्या अट्ठाईस इसमें यहाँ पे ऑप्शन में आ रहा है? तो देखिए बिल्कुल देख सकते हैं ऑप्शन नंबर डी अट्ठाईस हमारा आंसर यहाँ पे मैच भी हो गया और बिल्कुल हमने यहाँ पे स्टेप बाय स्टेप इसको फॉलो किया, ईजिली तरीके से आंसर हमारा निकल के आ गया और ऑप्शंस में भी मैच यहाँ पे हो गया। तो कुछ इस तरीके के सवाल आप लोग जो है प्रैक्टिस कर सकते हैं।
और अब दोस्तों आप लोगों को बताना है कि सबसे अलग इन चार ऑप्शन में से क्या रहने वाला है। आप लोगों को अपना दिमाग इसमें लगाना है, अपना लॉजिक इसमें आपको निकालना है कि किस तरीके से कौन सा ऑप्शन जो है सबसे अलग यहाँ पे रहने वाला है। Option one, option two, option three, option four. तो दोस्तों देखिए पहला जो ऑप्शन है फोर्टी सिक्स है, टेन है, तो आपको बताना है फोर्टी सिक्स का रिलेशन टेन से कैसे है। दूसरा जो ऑप्शन है फोर्टी टू, तो आपको बताना है फोर्टी टू का जो रिलेशन है तैंतीस से कैसे ये रहेगा। इसके बाद आपको बताना है कि ट्वेंटी का रिलेशन यहाँ पे थर्टी एट से कैसा है और यहाँ पे दोस्तों देखिए नाइन्टी वन का रिलेशन ट्वेल्व से कैसा रहने वाला है। तो दोस्तों क्वेश्चन थोड़ा मिसप्रिंट था, इसको मैंने थोड़ा यहाँ पे करेक्ट कर दिया। अब आप सभी लोग जो है इसका लॉजिक फाइंड आउट करें, किस तरीके से आप लोग जो है इसमें लॉजिक निकालेंगे। तो दोस्तों देखिए इसमें मैं आपको डायरेक्टली जल्दी से आंसर बता देता हूँ कैसे ये जो है कौन सा ऑप्शन सबसे अलग यहाँ पे रहेगा, सबसे ऑड यहाँ पे रहेगा। तो देखिए शुरुआत कर देते हैं हम लोग जो है ऑप्शन नंबर फोर से। तो देखिए 91 का रिलेशन 19 से किस तरीके से रहेगा। तो देखिए इस तरफ 91 लिखा है तो 9 और प्लस वन क्या होगा, 10 होगा, और यहाँ पे क्या होगा इक्वल टू, इस तरफ लिखा है वन और नाइन, तो यहाँ पे देखिए वन प्लस नाइन क्या होगा, तो आप लोग समझ चुके होंगे। दोनों तरफ देखिए टेन आ रहा है प्लस करने पे, इस तरफ भी यहाँ पे टेन आ रहा है, तो इसी से हम लोगों को यहाँ पे देखिए आइडिया लग जाएगा nine plus one ten, nine plus one ten. ऐसे हम लोग ऑप्शन थ्री को भी यहाँ पे मैच कर लेते हैं। तो देखिए टू प्लस नाइन क्या होगा, नाइन टू इलेवन होता है, और इस तरफ क्या होगा आठ तीन, तो ये भी देखिए इलेवन, तो देखिए ये भी ठीक है, दोनों तरफ इक्वल आ रहे हैं। एल एच एस और R H S means left hand side और राइट हैंड साइड दोनों इक्वल है प्लस करने पे। क्या ऑप्शन नंबर टू में भी यही फॉलो हो रहा है, four two means forty two means four plus two होगा सिक्स और थ्री प्लस थ्री होगा यहाँ पे सिक्स, तो ये भी देखिए बिल्कुल ठीक हो गया। और क्या दोस्तों देखिए ऑप्शन नंबर वन में ऐसा हो रहा है, तो देखिए फोर सिक्स, तो फोर सिक्स क्या होगा, ये हो जाएगा टेन, और यहाँ पे देखिए वन ज़ीरो, तो दोस्तों देखिए यहाँ पे कोई भी लॉजिक फाइंड आउट नहीं हो रहा है, एल एच एस जो है आर एच एस के इक्वल नहीं आ रहा है, बाकी देखिए सब में आ रहा था। और बिल्कुल आप लोग समझ चुके होंगे ऑप्शन नंबर वन जो है इसका राइट आंसर है, यही सबसे अलग ऑप्शन है, ऑड वन आउट यहाँ पे ये रहेगा। तो बिल्कुल समझ चुके होंगे ये तीनों में देखिए एल एच एस बराबर आर एच एस था, और इस तरफ जो है एल एच एस यहाँ पे देखिए दस था, और R H S right hand side देखिए वन प्लस जीरो, तो वन प्लस जीरो क्या होगा, तो देखिए वन ही रहेगा, तो टेन बराबर वन, तो कोई भी यहाँ पे लॉजिक नहीं निकलता है, तो यही इसका राइट आंसर ये रहने वाला है। बढ़ जाते हैं एक और अगले सवाल की ओर। अब दोस्तों देखिए एक सीरीज़ आप लोगों को यहाँ पे दी गई, आपको सीरीज़ में बताना है कि क्या फिल किया जाएगा, तो ये क्वेश्चन मार्क आपको दे दिया गया, आपको बताना है यहाँ पे क्या वैल्यू आएगी इन चारों ऑप्शन में से। तो डायरेक्टली मैं देखिए कैसे फाइंड आउट करूँगा, फोर लिखा है टेन, इसके बाद लिखा है सिक्सटीन, इसके बाद लिखा है क्वेश्चन मार्क, इसके बाद लिखा है ट्वेंटी एट, इसके बाद लिखा है थर्टी फोर। कैसे हम लोगों को बीच वाली वैल्यू में इस पर आपको यहाँ पे बताना है क्या यहाँ पे इसका आंसर आएगा, कैसे निकालेंगे। तो देखिए इसमें से इसको हम लोग यहाँ पे माइनस कर देंगे सेकंड टर्म को फर्स्ट टर्म में से, तो दस में से चार गए छः आ गया यहाँ पे। ऐसे दोस्तों हम लोग इसको भी कर देंगे, सोलह में से दस गए तो यहाँ पे भी देखिए छः आ रहा है, तो छः छः की टर्म यहाँ पे रिपीट हो रही है। क्या इस तरफ भी हो रही है, तो हम लोग यहाँ पे चेक कर लेते हैं। चौंतीस में से अट्ठाईस, तो दोस्तों यहाँ पे भी देखिए बिल्कुल सही छः आ रही है। तो दोस्तों इसका हमें कैसे निकालेंगे, जब हम इसमें से छः माइनस करेंगे तो अट्ठाईस में से दोस्तों छः माइनस होंगे तो जो आप लोगों का जो आंसर है वो क्या आएगा, बाईस आएगा। और बाईस होके जो है फिर जो आप लोग उसको फर्दर माइनस कर देंगे तो आप लोगों को देखिए इसमें देखिए फिर यहाँ पे सोलह आएगा, फिर इसके बाद दस आएगा, फिर चार, तो बाईस इसका राइट आंसर ये रहने वाला है। बहुत ही आसान सा सवाल था, सिर्फ छः छः की पैटर्न यहाँ पे फॉलो हो रहा था। सब में जो है आप लोगों को यहाँ पे सिक्स का यहाँ पे डिफरेंस आ रहा था। और चाहे तो देखिए आप लोग यहाँ पे सिक्स माइनस भी कर सकते थे, और जब आप लोग जो है इसमें सिक्स प्लस कर देते तो भी आप लोगों का आंसर यहाँ पे आ जाता, बड़े आराम से जो है आपका ये लॉजिक निकल आता। तो कुछ इसी तरीके के क्वेश्चंस की आप लोग जो है प्रैक्टिस करें। एक और देखिए दोस्तों, मैंने यहाँ पे सीरीज़ का सवाल यहाँ पे लिया है, देख सकते हैं यहाँ पे लिखा है दस, इसके बाद लिखा है तीस, इसके बाद लिखा है पचास, उसके बाद लिखा है आपका सेवेंटी, उसके बाद आपको बताना है आगे क्या आएगा। कैसे निकालेंगे, तीस में से दस गए बचेंगे क्या बीस, इसके बाद देखिए पचास में से तीस गए तो क्या बचेंगे यहाँ पे बीस, सत्तर में से पचास गए तो यहाँ पे बचेंगे बीस। तो देखिए बीस बीस की सीरीज़ जो है यहाँ पे फॉलो हो रही है, बीस का डिफरेंस यहाँ पे आ रहा है। तो अगले नंबर कैसा आएगा, और देखिए सीरीज़ बढ़ती जा रही है, तो देखिए टेन से थर्टी हो गया, थर्टी से फिफ्टी हो गया, फिफ्टी से सेवेंटी हो गया, तो आगे जो भी नंबर आएगा इससे बड़ा यहाँ पे रहेगा। तो किसमें हम देखिए प्लस कर देंगे, सेवेंटी को यहाँ पे हम लोग जो है बीस प्लस कर देंगे तो अगला हमारा नंबर आ जाएगा सेवन प्लस टू नाइन और ज़ीरो का ज़ीरो। दोस्तों नब्बे हमारा ये आंसर निकल के आ गया है और ऑप्शन नंबर ए सही विकल्प ये रहने वाला है। तो बीस बीस की सीरीज़ इसमें फॉलो हो रही थी, बीस का डिफरेंस इसमें आ रहा था, बड़े आराम से हमारा आंसर आ गया। एक और सवाल हम लोग इसमें यहाँ पे डिस्कस कर लेते हैं। इसमें आप लोगों से दोस्तों देखिए पूछ लिया गया है, Tina drives 45 kilometre towards east. दोस्तों देखिए ईस्ट डायरेक्शन में टीना जो है 45 किलोमीटर ड्राइव कर गई अपनी गाड़ी। इसके बाद ये राइट डायरेक्शन में टर्न हुई और 65 किलोमीटर ये ड्राइव हुई। फिर उसके बाद ये लेफ्ट डायरेक्शन में टर्न हुई, फिर उसके बाद ये 33 किलोमीटर चली। फिर आपको बताना है कि जो है इनका फाइनल फेस का डायरेक्शन क्या रहेगा। तो कैसे इसको हम लोग यहाँ पे फाइंड आउट करेंगे।
आप लोगों को मालूम है, मैं आपको ऑलरेडी भी बता चुका हूँ इससे पहले वाले वीडियोस में कि हम लोगों को सबसे पहले इन क्वेश्चंस के लिए डायरेक्शन ड्रॉ कर लेनी है। तो ये वाली जो डायरेक्शन रहती है ये रहती है ईस्ट, ये रहती है वेस्ट, इसके बाद ये होती है नॉर्थ, ये होती है इसके अपोजिट में साउथ। टीना जो है इसने ड्राइव किया 45 किलोमीटर, तो मान के चलते हैं टीना इस वाले पॉइंट से ईस्ट डायरेक्शन में चल गई और कितना चली 45 किलोमीटर। तो हमने यहाँ पे एज्यूम कर लिया ये 45 किलोमीटर यहाँ पे होगा और ईस्ट डायरेक्शन में इसको यहाँ पे रन करा दिया। इसके बाद लिखा है देन टर्न्स राइट, तो दोस्तों फिर ये है टीना राइट डायरेक्शन में टर्न हो गई। तो इसका जो डायरेक्शन है किस तरफ होगा, तो यहाँ पे इस तरफ इसका डायरेक्शन हो गया और ये कितना मूव कर गई 65, तो 65 भी हम लोगों ने यहाँ पे इसको नोट कर दिया। इसके बाद बोला है then turns left and drives 33। फिर दोस्तों जो है टीना जो है फिर से लेफ्ट डायरेक्शन में मुड़ गई, पहले राइट डायरेक्शन में मुड़ रही थी, अब दोस्तों ये लेफ्ट डायरेक्शन में मुड़ी, तो लेफ्ट डायरेक्शन इस तरफ होगा और कितना चली है 33 किलोमीटर। तो आपको बताना है in which direction he is facing now. तो देख सकते हैं इसका जो फाइनल डायरेक्शन है ये ये है और ये कौन सा डायरेक्शन है, ईस्ट डायरेक्शन है, तो जो है इसका ईस्ट डायरेक्शन इसका आंसर ये रहने वाला है। देखिए ये वाला जो फेस है ये ईस्ट को शो कर रहा है, तो यही दोस्तों इसका राइट आंसर ये रहने वाला है। सवाल भी आप लोगों से यही पूछा गया। तो सिंपल लॉजिक ऑलरेडी मैं आपको बता चुका था, ये अगर एरो है तो यदि आप लोगों को राइट डायरेक्शन में मुड़ना है तो इस जगह पे ये डायरेक्शन पे ये मूव होगा, और अगर इस तरफ लेफ्ट मुड़ना है तो ये होगा हमारा लेफ्ट। तो लेफ्ट ये है और ये हमारा राइट डायरेक्शन रहेगा। तो इसी लॉजिक को आप लोगों को फॉलो करना है और जैसा आपको बोला जा रहा है राइट होने को तो राइट मुड़ता जाएगा, लेफ्ट बोला है तो आपको लेफ्ट डायरेक्शन में मूव करना होगा। और यदि आप सब लोग एरो को डायरेक्शन में आप लोग मूव करने में दिक्कत आ रही है तो आप लोग इस तरीके से भी समझ सकते हैं कि यदि आपको राइट डायरेक्शन में मुड़ना है तो घड़ी की दिशा में आप लोगों को चलना होगा, और यदि आप लोगों को लेफ़्ट डायरेक्शन में आपको मूव होना है तो आप लोगों को विपरीत दिशा घड़ी के आपको ये फॉलो करना होगा। तो एरो को आप लोग घुमाते जाएं, ईजिली तरीके से आप लोगों का आंसर निकल आएगा। और इससे पहले वाले वीडियोस में भी काफ़ी सवाल मैंने यहाँ पे आपके साथ डिस्कस किए, वो सवाल भी आप लोग देख लेना। सो फ्रेंड्स, आज की जो क्लास थी वो लास्ट क्लास थी M P N H M staff nurse की पोस्ट के लिए, और करीब करीब मैंने आपको 16 वीडियो प्रोवाइड कराए और सभी 16 वीडियोस आप लोगों को वॉच कर लेने, सभी 16 पार्ट आप लोग वॉच करके जरूर जाएं। इसी वीडियो के नीचे जाएं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सभी पार्ट्स की आप लोगों को लिंक मिल जाएगी, एक एक करके सभी पार्ट्स आप लोग वॉच कर लें। Nursing, जीके और आपके REASONING के इंपॉर्टेंट सवाल इन 16 पार्ट्स में मैंने यहाँ पे कवर किए हैं। और दोस्तों एक टारगेट पीडीएफ के बारे में भी मैंने आपको जानकारी दी थी। टारगेट पीडीएफ में जितने भी पार्ट्स मैंने आप लोगों को पढ़ाए सारे आपको पीडीएफ फॉर्म में मिल जाएंगे।
तो जितने भी Nursing के क्वेश्चन थे, जितने भी आपके जीके के क्वेश्चन थे, सब मैंने पीडीएफ में कवर कर लिए। और आप सभी लोग चाहें तो ये पीडीएफ परचेज़ कर सकते हैं। वन फिफ्टी रुपीज़ इसका अमाउंट यहाँ पर आएगा। यदि आपको ये चाहिए, चैनल का WhatsApp नंबर है seven four one double five four three six five nine. इस पर आप सभी लोग जो है WhatsApp पे हमें मैसेज कर दें। जैसे आप लोग पेमेंट कर देंगे तुरंत आपको पीडीएफ मिल जाएगा। और दोस्तों ऐसा ही एक पीडीएफ लास्ट ईयर भी मैंने MP NHM staff nurse के दो से तीन दिन पहले आप लोगों को प्रोवाइड कराया था और फर्स्ट शिफ्ट के EXAM में तीस सवाल आप लोगों के रिपीट हुए थे। तो इस बार भी कुछ इसी तरीके से आप लोगों का ये पीडीएफ डिज़ाइन किया गया। अब देखते हैं कितने सवाल इसमें आप पे रिपीट होते हैं या फिर हम लोग कहें आप लोगों को इस पीडीएफ से कितनी हेल्प आपको मिलती है। तो ये चैनल का WhatsApp नंबर आपको दे दिया गया है, आप लोग WhatsApp पे मैसेज कर दें, सारी जानकारी आप लोगों को मिल जाएगी। और दोस्तों सभी लोग जितने भी candidates MP NHM staff nurse का तीन अगस्त के दिन आप लोग जो है EXAM में शामिल हो रहे हैं, तो आप सभी लोगों के लिए एक सलाह रहेगी, आप लोग बिल्कुल कॉन्फिडेंट होके बिल्कुल आप लोग जो है आंसर्स को मार्क करें। जो भी आप लोगों ने पढ़ा है बिल्कुल आप लोगों को उस पर कॉन्फिडेंट रहना है, बिल्कुल भी आप लोगों को घबराना नहीं है। और यदि आप सभी लोगों ने हमारे जितने भी M P N H M staff nurse के सारे वीडियो यदि आप लोगों ने वॉच किए तो ऐसी मेरी यहाँ पे उम्मीद है कि आप लोगों का EXAM अच्छा जाएगा और कुछ ना कुछ हेल्प आप लोगों को आगे इन्हीं वीडियो से ज़रूर मिलेगी। तो जितने भी कैंडिडेट्स आगे EXAM में शामिल होने वाले हैं, आप सभी लोग को बहुत बहुत बेस्ट ऑफ लक। आप लोग जो है कॉन्फिडेंट वे में आप लोग अपना EXAM सॉल्व करिएगा। सबसे पहले वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। कोई भी जानकारी अब आपसे ना छूटे तो वीडियो के नीचे जाएं, सब्सक्राइब के रेड बटन को आप पे क्लिक करें। MP NHM staff nurse हर इन्फॉर्मेशन आगे भी पाते रहते। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। Thank you so much.